आज हम लोग Honeydew Class 8 का chapter number 6 this is Jody's fawn पढ़ेंगे। Often instead of rushing to the doctor to treat a small cut or burn, we find quick and effective cures with using things available at home. Can you think of some such home remedies for a cut on your knees, a burn on your arm, a bee sting? प्रायः हम लोग डॉक्टर के पास भागने के बजाय जब हम लोगों को कोई तकलीफ़ हो जाती है तो क्या करते हैं, इसका इलाज ढूंढते हैं। हम लोग शायद अपने घर में कोई घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल करते हैं। जैसे जब हमारे घुटने पे कोई कट का निशान हो जाता है, कोई चोट लग जाती है, हमारा बाजू जल जाता है या मधुमक्खी काट लेती है, तो हम लोग क्या करते हैं, डेफिनेटली एक घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल करते हैं। In this story Jody's father has been bitten by a rattlesnake. इस कहानी में जॉडी के पिता को एक जहरीले सांप ने काट लिया होता है। He quickly kills a doe and uses its heart and liver to draw out the poison. ये जल्द से क्या करते हैं, एक हिरनी को मारते हैं और उसके हार्ट और लीवर को उस पॉइजन को निकालने में इस्तेमाल करते हैं। Jody's wonders what will happen to the little fawn left without a mother. Jody को आश्चर्य होता है, उसके दिमाग में ख्याल आता है, अरे उस हिरणी के बच्चे का क्या होगा जो अपनी माँ के बगैर जंगल में अकेला होगा। अब हम लोग यहाँ पार्ट 1 शुरू करते हैं। Jody's allow his thoughts to drift back to the fawn. Jody क्या करता है, अचानक से उसका ध्यान उस हिरण के बच्चे पे चला जाता है। He couldn't keep it out of his mind. वो अपने दिमाग से इस बार को निकाल ही नहीं पाता, उस हिरण के बच्चे को बारे में बार बार सोचता रहता है, उसके बारे में उसका ख्याल हटता ही नहीं वहाँ से। ही हैड हेल्ड इट, बार बार उसका दिमाग में आता है ये बात। इन हिज ड्रीम्स, उसके सपने में आता है। इन हिज आर्म्स, उसको लगता है कि वो अभी भी मेरे बाहों में है। He slipped from the table and went to his father's beside. वो क्या होता है कि वहाँ टेबल से बगल हटता है, अपने पिताजी के पास पहुँचता है। पेनी ले एट रेस्ट, उसके पिताजी आराम कर रहे होते हैं। His eyes were open and clear, उनकी आंखें खुली हुई होती हैं और बिल्कुल साफ होती हैं। But the pupil were still dark and dilated, लेकिन उनकी आंखों की जो पुतलियाँ होती हैं वो खुली हुई होती हैं, बहुत गहरी होती हैं, चिंतित अवस्था में वो होते हैं।
Jody said, how are you feeling Pa? Jody पूछता है, पापा आप कैसा महसूस कर रहे हैं? जस्ट फाइन सन, बेटा मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। Old death has gone thieving elsewhere, बेटा हमारी जो मौत थी वो कहीं और चली गई। But wasn't it a close shave, क्या ये बहुत ही बाल बाल बचने वाला जैसा नहीं है कि हम लोग बाल बाल बच गए, हमारी जान बच गई। Penny said, I am proud of you. Penny बोलते हैं, बेटा मुझे तुम पर बहुत गर्व है। The way you kept your head and did what was needed, बेटा जिस तरह से तुमने अपना ध्यान रखा, इस पूरी अवस्था में अपने आप को अच्छे से रखा, जैसी ज़रूरत थी बिल्कुल तुमने वैसा ही किया, उस सिचुएशन में बिल्कुल अपने आप को परफेक्टली अरेंज करके रखा। पा, यस सन। जॉडी बोलता है पापा, उसके पिताजी बोलते हैं हाँ बेटा बोलो। Pa, do you recollect the doe and the fawn? पापा आपको इस बात का ध्यान है वो जो डो है और उसका जो बच्चा? ऐसा करके जॉडी अपने पापा से पूछता है। I can never forget them, the poor doe saved me, that's certain. Penny बोलते हैं हाँ मैं उसे बिल्कुल नहीं भूल सकता, वो बेचारा डो जिसने मेरी जान बचाई, बिल्कुल उसी ने मेरी जान बचाई। Pa, the fawn may be out there yet, it might be hungry and very scared. Jody बोलता है पापा वो फ़ोन क्या अभी भी वहाँ होगा क्या? अभी भी वो वहाँ तो होगा तो भूखा होगा। Pa, the fawn may be out there yet, it might be hungry and very scared. पापा क्या अभी भी वो फ़ोन वहाँ पर होगा क्या अब तक? वो बहुत भूखा होगा ना और बहुत डरा हुआ भी होगा। I suppose so. उसके पापा बोलते हैं मैं भी कुछ ऐसा ही सोचता हूँ। Pa, I am a big boy now and don't need to drink milk. पापा मैं अब एक बड़ा लड़का हो गया हूँ, मैं अब दूध की ज़रूरत भी नहीं होती। Why don't I go and see if I can find the fawn? बोलता है कि पापा मैं तो अब एक बड़ा बच्चा हो गया हूँ, क्यों ना मैं जंगल में जाऊँ और उस फ़ॉन के बच्चे को, उस फ़ॉन को, हिरन के बच्चे को देखूँ, शायद वो वहाँ हो। एंड ब्रिंग it here, और उसे अपने घर लेकर आऊँ। एंड रेज इट, और उसे उठाऊँ, उसे रखूँ, जो भी है, ऐसा वो अपने पापा को बोलता है। पेनी ले क्वाइट, पेनी वहाँ पर शांत लेटे हुए होते हैं। स्टेयरिंग एट द सीलिंग, अपने कमरे के छज्जे को देखते रहे होते हैं। Boy you have got me hemmed in, बेटा तुमने तो मुझे बिल्कुल स्तब्ध करके रखा है। It won't take much to raise it Pa, पापा इसको लाने में बहुत बड़ी बात तो नहीं होगी। It will soon start eating leaves and acorns, वो जल्दी ही बड़ा हो जाएगा और अपनी जो जनरल खाने की जो चीज़ें हैं जैसे पत्ता वगैरह वो खाता है, वो खाना शुरू कर देगा। You are smart than boys of your age, उसके पापा बोलते हैं बेटा तुम अपने उम्र के बच्चों से ज़्यादा स्मार्ट हो। We look its mother and it wasn't to blame. हमने उसकी माँ को ले लिया, मतलब उसकी माँ को मारकर हम लोगों ने अब इस्तेमाल कर लिया। इसके लिए बहुत ज़्यादा ब्लेम करने की आवश्यकता नहीं थी, ऐसा कुछ वो बोलते हैं। Surely it seems ungrateful to leave it to starve. निश्चित रूप से उसको इस तरीके से भूखे छोड़ देना बिल्कुल सही नहीं है। Son, I can't say no to you. बेटा, मैं तुम्हें ना तो नहीं बोल सकता। I never thought I would live to see another day. बेटा, मुझे ऐसा लगता था कि शायद मैं दोबारा दिन को ना देख पाऊँ। इस तरह से पेनी अपने बच्चे से बात कर रहा होता है। Can I ride back with Millville and see if I can find it? Jody's अपने पापा से पूछता है कि पापा, क्या मैं मिलविल के साथ जाऊं जंगल में और उसे ढूंढ कर लाऊं? Tell your ma I said you can go. Penny बोलता है, बेटा मैं तो तुम्हें जाने की इजाज़त दे देता हूँ, बट तुम्हें अपनी माँ से इजाज़त लेनी होगी। He sidled back to the table and sat down. वहीं पर एक टेबल होता है, वहाँ पर जाकर वो बैठ जाता है। His mother was pouring coffee for everyone. उसकी माँ जो होती है सबके लिए कॉफ़ी टेबल पे कप में निकाल रही होती है। He said, Ma, Pa says I can go bring back the fawn. माँ, पापा बोलते हैं कि मैं जंगल जा सकता हूँ और उस फ़ॉन को ला सकता हूँ अपने घर पे। She held the coffee pot in mid air. जैसे ही जॉडी बोलता है, उसकी माँ बिल्कुल स्तब्ध हो जाती है और हाथों में जो केटली से, जो बर्तन से जो चाय ढाल रही होती है, हवा में टंगी जैसी हो जाती है। What fawn? क्या हिरन का बच्चा? The fawn belonging to the doe we kill. अरे वही जिसको, जिसके मम्मी को, जिसके हिरनी को मैंने, हम लोगों ने मार दिया था। We use the doe's liver to draw out the poison and save Pa. अरे जिसके हार्ट और लीवर को जो हमने इस्तेमाल किया था तुम्हारे पापा के जान बचाने के लिए, पॉइजन को निकालने के लिए। She gasped, well for pity sake. बोल, वो ऐसा बोलते हुए बोलती है कि अच्छा, उस पर दया, मैंने जैसा हम लोगों ने जो करा, हम लोगों को कृतज्ञ होना चाहिए, कुछ इस तरह का बात वो सोचती है। Pa says it would be ungrateful to leave it to starve. वो बोलता है, पापा ऐसा सोचते हैं कि अगर हम लोग उसको ऐसा छोड़ देंगे तो ये बहुत ही कृतज्ञता हो जाएगी, बहुत ही गलत बात हो जाएगी। Doc Wilson said, that's right ma'am. Doc Wilson वहीं पर बैठा होता है, वो बोलता है कि ये बच्चा बिल्कुल सही बोल रहा है ma'am. Nothing in the world comes quite free. इस धरती पे कोई भी चीज़ फ्री में नहीं मिलती। The boy's right and his daddy's right. यह बच्चा बिल्कुल सही बोल रहा है और इसके पापा भी बिल्कुल सही बोल रहे हैं। Millville said, he can ride back with me, I'll help him find it.
तब पीछे से मिलविल की आवाज़ आती है, वो बोलता है क्या, ठीक है मैं इसे अपने घोड़े पे पीछे बैठा लूँगा और मैं इसकी मदद कर सकता हूँ। She set down the pot helplessly. और उसकी मम्मी जो होती है, जॉडी की जो मम्मी होती है, झट से जो बर्तन होता है जिससे कि कॉफ़ी डाल रही होती है, एकदम लगा जैसे कि उसके हाथों से क्या हो गया, केटली को नीचे रखती है। Well if you will give it your milk we have got nothing else to feed it. तब उसकी मम्मी जॉडी को बोलती है, अगर तुम अपना दूध उसको पीने के लिए दे दोगे, बिकॉज हम लोग को उसको खिलाने के लिए हम लोग के पास कुछ और नहीं है, तो तुम्हें अपना दूध देना होगा। Millville said, come on boy, we have got to get riding. Millville बोलता है, आ जाओ बच्चे, पीछे बैठ जाओ, हम लोग को चलना है। Ma Baxter asked anxiously, you will not be gone long. उसकी माँ बोलती है कि बेटा तुम इतना लंबा आज तक नहीं गए हो। Jody says, I will be back before dinner for sure. Jody बोलता है, माँ मैं शाम को खाना खाने के पहले बिल्कुल आ जाऊँगा, don't worry. Millville mounted his horse and pulled Jody up behind him. Millville क्या करता है, अपने घोड़े को खड़ा करता है और जॉडी को फट से अपने पीछे खींच कर बैठा लेता है। He said to Millville, do you think the fawn still there? वह मिलविल से पूछता है कि क्या आपको लगता है कि वो जो फॉन है अभी भी वहाँ होगा? Will you help me find him? क्या आप मुझे उसे ढूंढने में मदद करेंगे? Will find him if he is alive. How you know it's he? Millville बोलता है, अगर वो जिंदा होगा तो ज़रूर हम लोग उसे ढूंढ लेंगे। अच्छा एक चीज़ बताओ, तुमने कैसे बोला कि वो ही है? ही मतलब मेल हिरन, फीमेल नहीं है, तुम्हें कैसे मालूम? तब जॉडी बोलता है, the spot were all in a line on a doe fawn. Pa says the spot are every which way. उसके पापा बोलते हैं, वो जॉडी मिलविल को उत्तर देता है कि मेरे पापा ने कहा कि जब सब उसके जो हिरन के जो शरीर पे जो डॉटेड निशान होता है, अगर वो एक लाइन में होता है तो उसे शायद मेल बोलते हैं, अदरवाइज़ फीमेल। ऐसा करके उसके पिताजी उसको समझाते हैं। दोस्तों हम लोग का यहाँ पर पार्ट वन ख़त्म होता है। अब हम लोग सारा क्वेश्चन देख लेते हैं। What had happened to Jody's father? Jody के पापा को क्या हुआ था? मतलब जॉडी के पापा को एक जहरीले सांप ने काट लिया था। He was bitten by a rattlesnake. How did the dog save Penny's life? मतलब जो हिरनी थी वो पेनीज के लाइफ को कैसे बचाई? बिकॉज ये जो पेनीज थे, जो जॉडी के पिताजी पेनी, इन्होंने डॉग को मारकर उसके हार्ट और लीवर को अपने पॉइजन को निकालने में इस्तेमाल किया। Why does Jody want to bring the fawn home? Jody उस फॉन को, हिरन के बच्चे को घर क्यों लाना चाहता था? Because he thought कि वो फॉन वहाँ जंगल में अकेला होगा एंड बहुत डरा हुआ होगा, उसे भूख भी लग रही होगी। How does Jody know that the fawn is a male? Jody को कैसे पता चलेगा कि वो जो फॉन है एक मेल है, फीमेल नहीं? Because उसके पापा ने उसको बोला था if all the dotted line are in a queue, अगर वो एक लाइन में होंगे, क्यू कतार में होंगे तो वो मेल होगा, अदरवाइज फीमेल। दोस्तों, इसका सेकेंड पार्ट हम लोग आगे पढ़ते हैं।
एक नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में बहुत जल्द मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।